इस वीडियो में हम टेलर द्वारा दिए गए Scientific Management के प्रमुख सिद्धांतों को संक्षेप में फॉलो किया जा सकता है, यानी निम्नलिखित संक्षिप्त में बता सकते हैं। The major principle of scientific management given by Taylor can be summarized as follow. Taylor found out that there were no scientific performance standards, that means how much work a worker should do in 1 hour or in one day. He fixed performance standards for time, cost and quality of work, which lead to uniformity of work. As a result, the efficiency of the workers could be compared with each other. Taylor ने पाया कि कई वैज्ञानिक प्रदर्शन मानक नहीं थे, यानी एक कर्मचारी को एक घंटे या एक दिन में कितना काम करना चाहिए। उन्होंने काम के समय, लागत और गुणवत्ता के लिए प्रदर्शन मानक तय किए। परिणाम स्वरूप वर्कर्स की दक्षता को एक दूसरे के साथ कंपेयर की जा सकती है। Taylor observed that workers did as little work as possible. He felt that under existing wage system an efficient worker gained nothing extra. So Taylor used the differential piece rate system. Taylor ने देखा कि वर्कर्स ने जितना संभव हो उतना काम की, कम काम किया। उन्होंने महसूस किया कि मौजूदा मजदूरी प्रणाली के तहत एक कुशल कर्मचारी को कुछ भी अतिरिक्त नहीं मिलता, इसलिए टेलर ने डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम का इस्तेमाल किया। Taylor started functional foremanship. Here eight foremen, lower level managers or supervisor are required to supervise the workers. This is because one free foreman cannot be an expert in all the function. Taylor ने मानसिक क्रांति की सॉरी टेलर ने कार्यात्मक फोरमैनशिप शुरू की। यहाँ श्रमिकों की निगरानी के लिए आठ फोरमैन, लो लेवल के मैनेजर्स या सुपरवाइजर की आवश्यकता होती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि यह फोरमैन सभी कार्यों को विशेषज्ञ नहीं हो सकता है। Taylor introduced the concept of mental revolution. He said that management and workers should have a positive attitude towards each other. Taylor ने मानसिक क्रांति की अवधारणा पेश की। उन्होंने कहा कि Management और वर्कर्स का एक दूसरे के प्रति सकारात्मक रवैया होना चाहिए, नहीं तो बॉस को हमेशा सब गाली ही देते रह जाएंगे। Time, motion and fatigue studies shall be used by determine the fair amount of work done by each individual worker. प्रत्येक व्यक्तिगत कार्यकर्ता द्वारा किए गए कार्य की उचित मात्रा निर्धारित करने के लिए समय, गति और थकान अध्ययन का उपयोग किया जाएगा। Time study means to record the time taken for doing each part of a job. समय अध्ययन का अर्थ है नौकरी के प्रत्येक भाग को, को करने के लिए लिया गया समय रिकॉर्ड करना।
The full job is first observed and analyzed, then it is divided into differential element parts. Later, the time taken for doing each parts of the job is recorded. Fatigue and motion studies find out and remove unnecessary and wasted movement while doing the job. पूर्ण कारण पहले देखा और विश्लेषण किया जाता है, फिर यह विभिन्न तत्व भागों में विभाजित किया जाता है। बाद में कार्य के प्रत्येक भाग को करने में लगने वाले समय को दर्ज किया जाता है। थकान और गति अध्ययन कार्य करते समय अनावश्यक और बेकार की हरकतों का पता लगाता है और उन्हें हटाता है। Proper scientific selection and training of workman should be done. Workman का उचित साइंटिफिक चयन और प्रशिक्षण किया जाना चाहिए। The financial incentives should be given to the workers to boost their productivity and motivate them to perform well. Workers को उनकी उत्पादकता बढ़ाने और उन्हें अच्छा प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित करने के लिए वित्तीय प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नहीं आया तो पूछ सकते हो फिर से। यदि कोई क्वेश्चन हो तो वो भी कमेंट में पूछ सकते हो। मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।